नमो नारायण। 21 जनवरी सन 2016 और गुरुवार का दिन है। कुछ मित्रों ने मेरे से कहा कि प्रयासों के बावजूद भी संतान की शादी नहीं हो रही है, कन्या को अच्छा वर नहीं मिल रहा और अच्छे अच्छे रिश्ते हाथ से निकल जा रहे हैं। दाती महाराज कोई उपाय बता दीजिए। यदि किसी भी कारण से कन्या को योग्य वर नहीं मिल पा रहा है तो कन्या किसी भी गुरुवार को प्रातःकाल नित्य कर्म से निवृत्त स्नान उपरांत पीले रंग के वस्त्र धारण करें, बेसन के लड्डू स्वयं बनाएं। लड्डुओं का आकार कुछ भी हो परंतु उनकी उनकी गिनती 108 होनी चाहिए। टोकरी में पीला कपड़ा बिछाकर लड्डुओं की टोकरी के भीतर रख दीजिए। श्रद्धानुसार दक्षिणा रख दीजिए। ओम नमः शिवाय इस मंत्र की 3 माला जाप करें और भगवान शिव के मंदिर में ये लड्डुओं की टोकरी भगवान शिव को भोग लगा के आ जाएगी। और भोग लगाने के बाद, अर्पण करने के बाद ये लड्डू किसी गरीब निर्धन व्यक्ति को, कन्या को दान में दे दीजिए। विश्वास करिएगा, ये उपाय ऐसा है, 1 या 2 या 3 गुरुवार करके देखिएगा, आपकी मनोकामना पूरी हो जाएगी, शादी संबंधी परेशानी का निवारण हो जाएगा। कुछ लोगों ने मुझसे कहा, दाती महाराज प्रयास बहुत करते लेकिन कोई काम नहीं बन रहा है। यदि लाख कोशिशों के बावजूद भी कोई काम नहीं बन रहा हो तो 19 शनिवार पीपल के पेड़ के नीचे सरसों का तेल का चौमुखा दीपक जलाएं, उसमें 11 दाने उड़द अपने ऊपर से 7 बार उसार कर दीपक के अंदर डाल दीजिए। देखिए आपकी मनोकामना कैसे नहीं पूरी होती। और बात करते हैं गुरुवार के पंचांग की। पौष मास शुक्ल पक्ष की द्वादशी, विक्रम संवत 2072, गुरुवार के प्रातःकालीन नक्षत्र है मृगशिरा नक्षत्र, चंद्रमा वृषभ राशि में है। और बात करते हैं जिनका आज जन्मदिन है या जिनकी शादी की सालगिरह है। 21 जनवरी आपका जन्मदिन या फिर शादी की सालगिरह, तो मेरी ओर से आपको हार्दिक शुभकामनाएं। देवाधिदेव shanidev आपकी रक्षा करे और आपका जीवन खुशियों से भरा रहे, प्रभु की श्री चरणों में मेरी प्रार्थना। 21 जनवरी आपका जन्मदिन या फिर शादी की सालगिरह और निजगत कर्मों की वजह से आपको जीवन में परेशानियों का सामना करना पड़ रहा हो, आपका आपका काम नहीं चल रहा हो, आपको अपने काम में अनावश्यक परेशानियों का सामना करना पड़ रहा हो, बार बार काम बदलना पड़ रहा हो, तो किसी मंदिर में जाकर 27 गुरुवार गाय के घी का, देसी घी का दीपक जलाएं।
लगातार 43 गुरुवार हल्दी, केसर, पीली दाल और सेव का दान गरीब निर्धन ब्राह्मण को दीजिए, कष्ट मिटेंगे। और किसी भी गुरुवार दिन श्रद्धानुसार चलें, अपने हाथ से घोड़े को खिलाना बड़ा लाभकारी माना जाता है। चने की दाल घोड़ों को खिलाना बड़ा शुभ माना जाता है। ये करके देखिएगा, आपको जरूर आपकी परेशानी का निवारण मिलेगा और जीवन की संपूर्ण परेशानियों का समाधान है श्री शनिधाम शनि तीर्थ क्षेत्र असोला फतेहपुर बेरी। राष्ट्रवासियों, ये daati maharaj की तपोभूमि है और अद्भुत है श्री शनिधाम शनि तीर्थ क्षेत्र असोला फतेहपुर बेरी। आपका स्वागत है। 28 वर्ष की तपस्या, 28 वर्ष तक जिन बीज मंत्रों को मैंने साधा है, देवादिदेव shanidev की कृपा से वो जल, वो प्रसाद जिसके ग्रहण करने से देवादिदेव shanidev की कृपा प्राप्त होती, वो आपको शनिवार को चारों आरतियों में प्राप्त होगा। पधारिए शनिधाम, आपका स्वागत है। और शनिधाम छतरपुर मेट्रो स्टेशन से, delhi में जो छतरपुर मेट्रो स्टेशन है उससे लगभग 4 किलोमीटर आगे असोला और फतेहपुर बेरी की पावन भूमि में है श्री शनिधाम शनि तीर्थ क्षेत्र। आपका स्वागत है। अब मैं आपको ले चलता हूं ग्रह नक्षत्रों की दुनिया में। क्या कहते हैं आपके ग्रह नक्षत्र आपके लिए, तो बात करते हैं गुरुवार के rashi phal की। सबसे पहले मेष राशि। मेष राशि समय अनुकूल सितारों का शुभ संकेत है। गोचर बड़ा सुंदर है आज। शासन और पराक्रम से कार्य क्षेत्र में अनुकूलता आएगी। प्रशासनिक क्षेत्र में मान सम्मान बढ़ेगा और प्रिय बंधुओं से मधुर व्यवहार बना रहेगा। थोड़ा सा जो आपने काम करने का तरीका बदला है, जो परिवर्तन आपने लाया है, इससे आपको आर्थिक लाभ अवश्य होगा। क्या करें, जिस तरह के घर योगायोग है, कोई विशेष महत्वपूर्ण कार्य है तो आज उसको संपन्न कर लीजिए। क्या ना करें, गैर कानूनी ढंग से कोई कार्य ना करें। नमन और बात करते हैं वृषभ राशि की। वृषभ राशि वालों, ग्रह गोचर की बात करूं, चारों ओर से जो ग्रह गोचर है, सितारे हैं, वो अनुकूल है। हाँ, इतना जरूर है कि लाभ के लिए थोड़ा सा भागदौड़ और परिश्रम है, और इसे मैं बुरा नहीं मानता, क्योंकि बिना भागदौड़ बिना परिश्रम से जो लाभ प्राप्त होता है वो टिकता नहीं है। तो धन प्राप्ति के लिए थोड़ी सी भागदौड़ और परिश्रम करना पड़ेगा। धन की आवश्यकता महसूस होगी और पूरी भी होगी। जिम्मेदारियां बढ़ेगी और इन जिम्मेदारियों को पूरा करने में आप सक्षम रहेंगे। जिस तरह की घर योगायोग है, घूमने फिरने और मनोरंजन में समय व्यतीत होगा और दिन अच्छा गुजरेगा। कहीं डरने वाली बात मुझे नजर नहीं आ रही है। क्या करें, जीवन साथी से मतभेद समाप्त करना बहुत जरूरी है। क्या ना करें, अकारण क्रोध ना करें मेरे मित्र। नमो नारायण। बात करते हैं मिथुन राशि।
मिथुन राशि ग्रह गोचर पुनः सफलता और लाभ का संकेत दे रहे हैं। व्यवसायिक क्षेत्र में भाग्य उदय होगा, लाभ मार्ग प्रशस्त होगा, परिश्रम का उचित फल प्राप्त होने से मन प्रसन्न रहेगा, मित्रों से मिलन संभव होगा, यात्रा सफल होगी। क्या करें? कार्य क्षेत्र में नई टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करना अच्छा रहेगा। क्या ना करें? कार्य संबंधी गोपनीयता भंग ना करें तो आपके लिए शुभ रहेगा। मेरे मित्रों, कर्क, सिंह और कन्या राशि की बात करूं उससे पहले आज का राहु काल, आज की यात्रा जो आपके लिए बहुत जरूरी है, उसके बारे में थोड़ी सी जानकारी दूं। गुरुवार का दिन है और गुरुवार के दिन दोपहर डेढ़ बजे से लेकर तीन बजे तक राहुकाल का होता है और राहुकाल के दौरान शुभ कार्य करना, सौदा करना, पूंजी निवेश करना अनुकूल और उचित माना नहीं गया है। ये सलाह daati maharaj की है और मर्जी आप सब लोगों की, मेरा कोई दबाव नहीं है। नमन और बात करते हैं गुरुवार की यात्रा की। शास्त्र कहते हैं दक्षिण दिशा की यात्रा कारोबार की दृष्टिकोण से शुभ और मंगलमय रहेगी। निज अनुभव कह रहा है, समय बड़ा परिवर्तनशील है। आप किसी भी दिशा में यात्रा कर लेंगे। आज के दिन भगवान श्री नारायण हरि को कमल का पुष्प भेंट करिए, गाय के घी का दीपक जलाइए, साबुत जीरा चबाते हुए यात्रा पर निकल जाइए, यात्रा में कष्ट कम आएगा। और बात करते हैं कर्क राशि। कर्क राशि, सितारों की चाल संकेत दे रही कि आज कुछ खरीदना और कुछ बेचना, या यूं कह सकते हैं कि आज के दिन पूंजी निवेश करने से खर्चा बढ़ेगा। आज विवादित सौदों से दूर रहना बहुत जरूरी है। गोचर ये भी संकेत दे रहा है कि अपनों से, सगे संबंधियों से मन मुटाव की प्रबल संभावना है। मन में बेचैनी है, असंतोष की भावना। ये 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 सुबह से लेकर शाम तक कर्क राशि वालों, अब डरो नहीं भाई। इन चीजों को सुन करके अपनी दैनिक दिनचर्या में थोड़ा सा परिवर्तन जरूर कर लेना। छोटा सा उपाय, ओम नमः शिवाय इस मंत्र का जाप करते भगवान शिव के शिवलिंग पर मोगरे के पुष्प अर्पित करिए, आपका कल्याण होगा। क्या करें? आय और व्यय को संतुलन बनाकर चलें। क्या ना करें? किसी को कटु वचन ना बोले। नमूना बात करते हैं सिंह राशि। सिंह राशि वालों, ग्रहगोचर की दृष्टि से अनुकूल फलों की प्राप्ति का संकेत सितारे दे रहे हैं। आज अपनों के साथ बैठने का मौका मिलेगा। आज पारिवारिक जिम्मेदारी को पूरा करने में आप सफल होंगे। पारिवारिक मित्रों का सहयोग और सानिध्य प्राप्त होगा। मांगलिक कार्य संपन्न होंगे। मन में उत्साह बना रहेगा और सुख और समृद्धि और प्रसन्नता बढ़ेगी। क्या करें? थोड़ा सा संतान की इच्छा पर ध्यान देने की कोशिश करें। क्या ना करें? आवश्यक आवश्यकता से अधिक खरीदारी ना करें। नमूना बात करते हैं कन्या राशि।
कन्या राशि वालों, ग्रह शुभ और अनुकूल, सफलता का पूर्ण संकेत, कार्य स्थिति में सुधार, घरेलू जिम्मेदारी को पूर्ण करने में कन्या राशि वालों आज आप सफल जरूर होंगे। ये समय आपके लिए सुखमय साबित होगा। चाहकर भी शत्रु अपने मनसूबे में नाकाम होगा। हर क्षेत्र में आपकी विजय होगी। क्या करें? स्व प्रयासों से कार्य को सफल करने की कोशिश करें। क्या ना करें? सरकार के साथ कोई पंगा ना करें। नमो नारायण। तुला वृश्चिक धनु राशि की बात करूं उससे पहले वास्तु सलाह देना चाहता हूं और आज का सुझाव। वास्तु सलाह, सुख और समृद्धि और अच्छे स्वास्थ्य के लिहाज से पानी का निकास का बहुत बड़ा महत्व है, बहुत बड़ा महत्व माना जाता है। पूर्व, उत्तर पूर्व या, या तो पूर्व में या उत्तर में या फिर उत्तर पूर्व की ओर वर्षा का पानी बहना चाहिए और इन दिशाओं में वर्षा का पानी बहता है तो उस घर में रहने वाले लोग सभी स्वस्थ रहते हैं। नमन और बात करते हैं गुरुवार की सुझाव की। यदि पारिवारिक सदस्य आपस में प्रसन्न नहीं है और पारिवारिक समस्याओं का सामना करना पड़ रहा हो, आज गुरुवार का दिन है, आज दिन तक के नीचे सोने से लाल चंदन का टुकड़ा रख दे और प्रातःकाल बिना किसी से बोले बहते पानी में प्रवाह कर दीजिए, इस कष्ट से आपको छुटकारा मिल जाएगा। नमन और बात करते हैं तुला राशि। तुला राशि वालों सितारे संकेत दे रहे कि सफलता के लिए विशेष परिश्रम की आवश्यकता। कोई ऐसा काम है जिसमें आप सफलता चाहते हैं तो थोड़ा सा परिश्रम अधिक करना पड़ेगा। धन खर्च पर नियंत्रण करना आवश्यक होगा। नैतिकता का दामन पकड़ के रहेंगे तो बड़ा अच्छा लगेगा। वैसे गोचर सफलता का पूर्ण संकेत है। स्वजनों के सहयोग से पारिवारिक जिम्मेदारियां पूर्ण करेंगे। वरिष्ठ जनों का मेल मुलाकात मन को संतुष्टि प्रदान करेगा और धन की प्राप्ति भी होगी। क्या करें? अतिथि सत्कार पर थोड़ा सा ध्यान दें। क्या ना करें? यदि बहुत ज्यादा जरूरी नहीं है तो लंबी यात्रा ना करें। नमन और बात करते हैं वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि वालों, गोचर की बात कह रहा हूं। आज महत्वपूर्ण कार्य और वार्ता को स्थगित करना आपके लिए उचित होगा। सूझबूझ का सहारा लेना बहुत जरूरी है क्योंकि बनते हुए कार्य ग्रह गोचर के हिसाब से बिगड़ते हुए नजर आ रहे हैं। ऐसी अवस्था में क्रोध पर काबू रखें, जल्दबाजी में निर्णय नहीं लें और बुजुर्गों की सलाह जरूर लें। और ऐसा नहीं किया तो कार्य क्षेत्र में उलझने उत्पन्न होगी, धन संबंधी चिंता बढ़ेगी और लोग वादा करके मुकर जाएंगे। इस बात का भी ध्यान रखना। भयभीत नहीं मेरे मित्र, ये मेरी सलाह थी, छोटा सा उपाय। ओम हम पवनंदना स्वाहा, इस मंत्र का जाप करते हनुमान जी के श्री चरणों में आठ चुटकी सिंदूर भेंट करना, सारा दिन कष्टों से दूर रहोगे। क्या करें? कोशिश करो अपनों के साथ मतभेद समाप्त करने की। क्या ना करें? भाई बंधुओं से संबंध ना बिगाड़े। नमन और बात करते हैं धनुराशि की। धनुराशि वालों, जिस तरह की घर योग आयोग है, आज सामाजिक कार्य करने का शुभ अवसर मिलेगा, सेवा का अवसर मिलेगा, शुभ कर्मों की ओर मन प्रेरित होगा।
सामाजिक मान और प्रतिष्ठा बढ़ेगी। पिता तुल्य किसी व्यक्ति का विशेष सहयोग प्राप्त होगा और कार्य क्षेत्र में अनुकूलता होने से धन की कमी दूर होगी। क्या करें? व्यवसायिक लेन देन के लिए आज का दिन बड़ा शुभ है। क्या न करें, मन में अस्थिरता न रखें, नमूना रहे। मकर कुंभ मीन राशि की बात करूं उससे पहले उपाय की चर्चा करना चाहता हूं और अद्भुत देसी नुस्खों की भी चर्चा करना चाहूंगा। लेकिन याद रखो, श्री शनिधाम शनि तीर्थ अशोला फतेहपुर बेरी अद्भुत तीर्थ क्षेत्र है जहां आपके संपूर्ण कष्ट देवादिदेव shanidev की कृपा से मिटते हैं। पधारिए shanidev, आपका कल्याण होगा। कुछ लोगों ने कहा daati maharaj पारिवारिक तनाव बहुत है, परिवार में आपस में विश्वास की कमी है और घर में हमेशा कलह रहता है। पूर्णिमा के दिन कदम के वृक्ष से एक डाली जिसमें अखंडित सात पत्ते हो घर लेकर आ जाइए। जल गंगा जल पंचामृत से पवित्र कर लीजिए और घर में लाकर ईशान कोण में रख दीजिए। अगली पूर्णिमा को पुरानी वाली डाली कदम के पेड़ के पास छोड़ जाए और फिर उसी विधि से एक नई डाली लेकर आ जाए। ये करके देखिएगा, बड़ा सुंदर सा वातावरण घर में रहेगा। कुछ लोगों ने कहा daati maharaj आर्थिक संकट से परेशान है, क्या करें? कर्म सुधारे, कुकर्मों से बचे, माता पिता की सेवा करें, धर्मानुकूल आचरण, राष्ट्र प्रेम और ओम शम शनिश्चराय नमः इस मंत्र का जाप करिए। इन आंखों में देखते हुए भी आप ओम शम शनिश्चराय का जाप करिए, आर्थिक संकट कहां से आ जाएंगे? जो शनि भगवान का नाम लेता है वो सफलता प्राप्त करता है। यदि आप आर्थिक संकट से परेशान हैं, कारोबार में अनावश्यक परेशानियों का सामना करना पड़ा, लाख कोशिशों के बावजूद राह नजर नहीं आ रही है, तो किसी भी माह के प्रथम शनिवार दिन लगातार तीन शनिवार श्रद्धानुसार उड़द में गुड़ डालकर पकाइए, अपने ऊपर सात बार उसाइए, ठंडा करके गाय को खिला दीजिए। अब करके देखिएगा नमनन। और बात करते हैं देसी नुस्खों की। और मेरी प्रार्थना है, जीवन का संपूर्ण अनुभव लेने आता हूं, लादने नहीं आता हूं। सेकंड ओपिनियन और नुस्खों की जहां बात हो वहां मैं कहूंगा कि चिकित्सा के प्रति लापरवाही नहीं करें। डॉक्टर जो इस, इस जिस रोग का विशेषज्ञ है उसको तुरंत दिखाइए, ये बहुत जरूरी। और खांसी यदि ज्यादा दिन है तो टीबी हो सकती है, इसलिए नजदीकी अस्पताल में चेक कराना बहुत जरूरी है। कफ और खांसी की शिकायत है, तुलसी के इक्कीस पत्ते बारीक पीस लीजिए और शहद में मिलाकर चाट लीजिए, ये अद्भुत है। सर्दी जुकाम में हल्दी का छोटा सा टुकड़ा लगातार चूसा जाए तो मैंने देखा कि बड़ा लाभ मिलता है। नमूना बात करते हैं मकर राशि की। मकर राशि वालों, ग्रह गोचर अनुकूल सितारों का शुभ संकेत।
घर और परिवार में शुभ और मांगलिक कार्य संपन्न होंगे। मन बड़ा प्रफुल्लित रहेगा और आज आपकी निर्णय क्षमता आपके अनुकूल रहेगी। ऋण और रोग से राहत मिलेगी। शासन और पराक्रम बढ़ेगा। शत्रु अपनी कोशिशों में नाकाम रहेंगे। और गोचर ये भी संकेत दे रहा है मकर राशि वालों के रुके हुए सभी कार्य पूर्ण होंगे, लेकिन मेरे दोस्त अत्यधिक आत्मविश्वास से बचना बहुत जरूरी है और बिना वजह बिना वजह किसी गरीब को मत सताना। सारा दिन खुशियों से भरा रहेगा। क्या करें आप? भाई बंधुओं से मेलजोल बढ़ाएं। क्या ना करें आज वाहन को तेज ना चलाएं यदि आप ड्राइवरी करते हैं तो। और बात करते हैं कुंभ राशि की। कुंभ राशि वालों, दैनिक खर्चे पूरे होते हुए नजर आ रहे हैं मुझे। दैनिक खर्चे पूरे होने में कोई आज तकलीफ नहीं आएगी, लेकिन व्यवसाय और नौकरी में आप हैं तो संयम रखना बहुत जरूरी, संयम, धैर्य और संयम का परिचय देना बहुत जरूरी। आज धर्म कर्म में रुचि बढ़ेगी, शिक्षा के क्षेत्र में सफलता हासिल होगी, पारिवारिक और सामाजिक कार्य को संपन्न करने का आज सुंदर दिन है और ये आवश्यक भी है, इसको निपटाइए। क्या करें? कार्य क्षेत्र में बहुत जरूरी आज पैनी नजर रखें आप। क्या ना करें, बिना बचारे कोई कार्य ना करें। नमो नारायण। और बात करते हैं मीन राशि की। गोचर की बात कर रहा हूं मीन राशि वालों, कहीं डरने वाली बात है नहीं। गोचर ये कह रहा है कि आज शत्रु हानि पहुंचाने का प्रयास करेगा और वो भी गुप्त रूप से, इसलिए सावधान रहना बहुत जरूरी है। मानसिक तनाव बढ़ सकता है, शारीरिक कष्ट की संभावना है, लंबी यात्रा में तकलीफ की संभावना है। आज वाणी में संयम रखें और विवादित सौदों में पूंजी निवेश नहीं करें तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। ओम ग्राम ओम ग्राम ग्रीम ग्राम शगुर्वे नमः, ये बृहस्पति का बीज मंत्र, इसे 108 बार जाप करें। श्रद्धानुसार चने की दाल किसी सुहागन स्त्री जो गरीब हो उसको अपने हाथ से दान दीजिएगा, दिन आपका सुकून से बीतेगा। क्या करें आप? बोल अमोलक बोल है, हिये में तोल पीछे बोल, बिना सोचे समझे ना बोले, सोचकर आज बात करना बहुत जरूरी है। क्या ना करें तो किसी पर बिना वजह हावी होने का प्रयास ना करें। नमो नारायण। ये था बारह के बारह राशियों का राशिफल जो ग्रह नक्षत्रों पर आधारित था। मेरा अनुभव है, मानो न मानो आपकी मर्जी। छोटा सा ब्रेक लेना चाहता हूं और ब्रेक के बाद भगवान श्री हरि नारायण को कैसे मनाए वो पूजा और वो मंत्र बताऊंगा, जीवन मंत्र, और दर्शनों के लिए दाती धाम ले चलूंगा आपको। नमो नारायण। नमो नारायण। ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। मेरे बहुत से मित्रों ने मुझसे कहा, दाती महाराज परिवार में कलह बहुत रहता है, पारिवारिक जीवन कष्टपूर्ण है, परिवार के सदस्य एक साथ नहीं बैठ पा रहे दाती महाराज, लाख कोशिशों के बावजूद भी हमेशा परिवार में कलह रहता है, पारिवारिक समन्वय नहीं, हम क्या करें? नारायण श्री हरि की पूजा करिए और आज गुरुवार का दिन है, ये पूजा आज शुरू करें और लगातार 40 गुरुवार करिएगा, सारे कष्ट मिट जाएंगे।
यदि जीवन में सारे प्रयास विफल होते नजर आ रहे हो तो भगवान श्री हरि की पूजा करने से जीवन में संपूर्ण परेशानियों का निवारण होता है। गुरुवार के दिन ही पूजा प्रारंभ करें। लगातार आप 40 गुरुवार करें या फिर साल भर कर लें। किसी भी गुरुवार दिन नित्य कर्म स्नान उपरांत किसी शुद्ध पात्र में अंगुष्ठ प्रमाण भगवान श्री हरि की कांसे की मूर्ति को पूजा स्थान में स्थापित करिए। पात्र शुद्ध हो, कांसे की मूर्ति और गृहस्थ के घर में अंगुष्ठ प्रमाण प्रतिमा रहनी चाहिए, इससे बड़ी नहीं, ऐसा शास्त्र कहते हैं। जल गंगा जल पंचामृत से पवित्र करने के बाद शुद्ध जल से स्नान कराइए। तत्पश्चात शुद्ध दक्षिणावृत्ति शंख में गाय का कच्चा दूध भरकर ओम कलिमल पहिरने नमा, मेरी बोले हुए मंत्र को जरा ध्यान से सुन लीजिएगा। ओम कलिमल पहिरने नमा, इस मंत्र का जाप करते हुए भगवान श्री हरि विष्णु का अभिषेक करें। तत्पश्चात पुनः शुद्ध जल से स्नान करें। आप कहेंगे कितने मंत्र का जाप करें, जितनी आपकी श्रद्धा, नहीं तो 108 तो जरूर करें। जल से स्नान कराने पर शुद्ध वस्त्र धारण कराई, पंचोपचार पुनः पूजन करिए, धूप दीप नैवेद्य पुष्प अक्षत भेंट करिए, मधु का भोग लगाइए, शहद का भोग लगाइए। पुनः शुद्ध आसन में बैठकर इसी ओम ओम कलिमन हरिन परिणय नमः इस मंत्र की श्रद्धानुसार माला जाप करें, संपूर्ण कष्ट छुटकारा मिलेगी। अद्भुत है। नमो नारायण। और बात करते हैं गुरुवार के जीवन मंत्र की। संतों को भी सुना और गुरु महाराज जी भी कहते थे कि जब हम किसी अस्पताल में जाते हैं और डॉक्टर कहता है मरीज को, तुम निश्चिंत रहो, मैं हूं ना। और दूसरा, मेरी बात को ध्यान से सुनना, मौत दो बातों पर बड़ी मुस्कुराती है। कब? जब हम डॉक्टर के पास जाते हैं किसी अस्पताल में और डॉक्टर कहता है कि आप चिंता मत करो, मैं हूं ना, तब मौत हंसती है। दूसरा, जब जब कोई व्यक्ति संसार से विदा हो जाता है और विदा होने पर दूसरा आदमी कहता है कि बेचारा चला गया, बेचारा चला गया, ये कहने वाला इस अंदाज में कहता है जैसे वो परमानंद ठेका लेके आया, वो तो कभी जाएगा नहीं इस दुनिया से। मौत उसके इस अंदाज पर हंसती है और कहती ठीक है भाई, तूने उसे बेचारा कहा है, चल अब तेरा ही नंबर है। यहां कौन है जो मृत्यु की लाइन में नहीं खड़ा है? ये जागृति बहुत जरूरी है। जाना सबको है, लेकिन जाने से पहले जागना बहुत जरूरी है। जागते हुए जाना कोई परेशानी नहीं है। नमो नारायण। समय छोटा सा ब्रेक, ब्रेक के बाद प्रभु के दर्शनों के लिए दाती धाम ले चलूंगा आपको मैं। नमो नारायण।
नमो नारायण। ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। समय प्रभु के दर्शनों का दाती धाम का, और इस समय में ज्यादा देर बीच में आपके रहता नहीं, इसलिए चलते हैं दर्शनों के लिए दाती धाम। नमो नारायण।
हरि ओम तत्सत जय शनि देवा। हरि ओम तत्सत जय शनि देवा।
हरि ओम तत्सत जय शनि देवा। हरि ओम तत्सत जय शनि देवा।
हरि ओम तत्सत जय शनि देवा। हरि ओम तत्सत जय शनि देवा।
हरि ओम तत्सत जय शनि देवा। हरि ओम तत्सत जय शनि देवा।
हरि ओम तत्सत जय शनि देवा। हरि ओम तत्सत जय शनि देवा।
हरि ओम तत्सत जय शनि देवा। हरि ओम तत्सत जय शनि देवा।
हरि ओम तत्सत जय शनि देवा। हरि ओम तत्सत जय शनि देवा।
हरि ओम तत्सत जय शनि देवा। हरि ओम तत्सत जय शनि देवा।
नमो नारायण। आप सभी ने प्रभु दर्शन किया, प्रभु आपकी संपूर्ण मनोकामना को पूरी करे, आपका जीवन खुशियों से भरा रहे। भगवान shanidev से मेरी प्रार्थना और मेरी कामना भी है। gurumantra में आज इतना ही। कल पुनः gurumantra में कुछ उपाय लेके आऊंगा, कुछ समस्याओं का समाधान का उपाय लेके आऊंगा। जन्मदिन की शुभकामनाएं, शुक्रवार का rashi phal, माता लक्ष्मी को कैसे मनाएं कि जीवन में धन संबंधी परेशानी का निवारण हो जाए, वो पूजा और वो मंत्र, जीवन मंत्र, सुझाव, देसी नुस्खे, कुछ उपाय और वास्तु सलाह लेके आऊंगा। लेकिन प्रार्थना है, साधारण सा व्यक्ति हूं, मानव हूं, मानवीय गुण है, गलतियां संभव है और हर गलती के लिए क्षमा मांगता हूं। अपनी गलती, अपनी गुनाह, अपनी भूल की माफी मांगते हुए अपनी वाणी में विश्राम दे रहा हूं। नमो नारायण, नमो नारायण, नमो नारायण।